कांग्रेस ने छत्तीसगढ़ में प्रदेश अध्यक्ष बदल दिया है। पार्टी ने मोहन मरकाम की जगह दीपक बैजल को नया अध्यक्ष बनाया है। चुनाव से कुछ महीने पहले कांग्रेस की ओर से किए गए इस बदलाव के मायने क्या है, देखते हैं रिपोर्ट अंदर की बात में।
कांग्रेस का शीर्ष नेतृत्व एक्शन में है। चुनावी राज्यों में संगठन के भीतर की रार गुटबाजी खत्म कराने के बाद नेतृत्व का फोकस अब संगठन को चुस्त दुरुस्त करने पर है। राजस्थान में एक पदाधिकारियों वाली भारी भरकम कार्यकारिणी घोषित करने के बाद कांग्रेस ने हिंदी पट्टी के दूसरे चुनावी राज्य छत्तीसगढ़ में भी संगठन में बदलाव कर दिया है। कांग्रेस ने मोहन मरकाम को छत्तीसगढ़ प्रदेश अध्यक्ष पद से हटाकर दीपक बैज को कमान सौंप दी है। मोहन को सूबे की सरकार में मंत्री बनाया गया है। मोहन मरकाम और दीपक बैज दोनों ही आदिवासी समुदाय से आते हैं। कुछ ही महीने बाद सूबे में विधानसभा चुनाव होने हैं। कांग्रेस के इस कदम को सरकार और संगठन में तालमेल बेहतर बनाने की कोशिश के रूप में देखा जा रहा है। छत्तीसगढ़ में इसी साल नवंबर दिसंबर तक विधानसभा चुनाव होने हैं। चुनाव से कुछ महीने पहले कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष बदलने के मायने क्या हैं? 2018 के चुनाव में 15 साल का सूखा खत्म कर सत्ता में वापसी करने वाली कांग्रेस पार्टी नहीं चाहती कि सरकार और संगठन में सामंजस्य की कमी के कारण उसकी फिर से सरकार बनाने की संभावनाओं को ठेस पहुंचे। Bureau report, जी।